Hello friends, good morning. और सुबह हो चुकी है और बारिश वगैरह सब चली गई है और काफ़ी अच्छा मौसम हो चुका है यहाँ पे। और प्रॉब्लम ये हो गया, मेरी हो गई तबीयत ख़राब। कल दो दिन से गला बहुत ज़्यादा सूखा हुआ था, मतलब खांसी हो रखी थी, नाक बंद थी, लेकिन आज सुबह सुबह बुखार भी हो गया। तो अभी मैंने विदाउट वेस्टिंग टाइम, क्योंकि कोरोना का टाइम चल रहा था, तो सबसे पहले मैंने भैया भाप लेना शुरू कर दिया है, गिलोय ले ली है, जिंजर वाला गर्म पानी पी रहा हूँ ताकि उससे थोड़ा सा रिलैक्स महसूस हो जाए। कि सुबह यहाँ पे काफ़ी तेज़ धूप थी, आज लुका छुपी चल रही है बादलों की। वैसे तो साफ है बिल्कुल, लेकिन इस तरफ से सूरज जहाँ से निकल रहा है इस तरफ थोड़ा बादल आए हुए हैं इस तरफ, तो हो जाएगा साफ, तेज़ धूप होने वाली है। अभी थोड़ा बहुत नखरे दिखा रहा है। और बाकी हमेशा की तरह यहाँ पे पूरा शांत माहौल। और आरपी को देख लो भाई, काफी दिनों बाद आरपी से मुलाकात हो चुकी है। ये बना रहा है पराठे, मैंने बोला हमारे पराठे बना दे, पर इसको टाइम नहीं है अभी ये किसी और के पराठे, हमने लेट हो गए 11 बजे। तो यहाँ पर हो चुका है ये मेरा गर्म पानी जिंजर वाला, इसको पी लेते हैं भाई। चलो अब अपनी अपनी बनाया करूँगा। तो भाई अभी जा रहा हूँ आयुर्वेदिक कैफे नाश्ता करने, क्योंकि यहाँ पे तो इसने मना ही कर दिया था, तो पैदल ही जा रहा हूँ, पास में ही है। काफ़ी अच्छा मौसम है।
टमाटर कर दो 1 किलो।
तो RISHIKESH में ना 4 तरह के आश्रम है, 4 तरह की मेन मेजर प्रॉपर्टीज़ हैं। एक तो स्वर्ग आश्रम, वानप्रस्थ आश्रम, एक परमार्थ निकेतन और एक गीता भवन। ये चारों में अलग अलग हैं, कोई किसी से कनेक्टेड नहीं है और सबके पास ह्यूज लैंड है। मेरे को ये देखना पड़ेगा सबसे लैंड किसके पास है और सबसे बड़ा कौन सी प्रॉपर्टी। सबसे बड़ा स्वर्ग आश्रम है, रामझूला के बाद सभी लगभग उनका है। फिर मेरे ख्याल से गीता भवन के पास होगी, फिर उसके बाद परमार्थ निकेतन के और वानप्रस्थ के पास शायद सबसे कम प्रॉपर्टी है, जहाँ तक मेरा अंदाजा है। अगर आपको कुछ इसमें नॉलेज है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। एक्चुअली मैं इसमें गलत भी हो सकता हूँ, मैंने किसी से पूछा था, लोकल बंदे से पूछा था जो यहाँ रहता है, मतलब जो गीता भवन में 25 साल नौकरी करी है। ये भैया यहाँ प्लम्बर नहीं है जो लगे हुए हैं, वो भी छोड़ के आए गीता भवन से। तो उन्होंने मुझे ये बात बताई, कहते kali kamli वाले हैं, स्वर्गाश्रम वाले शायद है ना, स्वर्गाश्रम और वानप्रस्थ अलग अलग है बिल्कुल। सॉरी, ये कैलाशानंद की भी प्रॉपर्टी है, 5 होगी मतलब। देखो वो लग रहे हैं ना कारपेंटर गए हुए भैया, उन्होंने बताया था। दोपहर के 3 बज गए, आज नाश्ता लेट किया था तो इस वजह से महसूस नहीं हो रहा है। संदीप ने भी जिम ज्वाइन कर रखा है शाम का, तो शाम का तो जिम ही रहता है, तो इसलिए अभी उससे मिलने का भी मौका नहीं मिला। बुखार अभी भी है क्योंकि गिलोय ले लिया, गिलोय ने बुखार को काटना शुरू कर दिया है, लेकिन जीने पे ऊपर चढ़ रहा था थोड़ा महसूस हो रहा था। फिलहाल माहौल ये है, ऊपर कुंजापुरी दिख नहीं रहा है बिल्कुल, फॉग आ चुका है, बाकी जगह धूप निकली हुई है। तो मुझे जोनी भाई को आज ना गंगा वाटिका और फेज 2, गंगा वाटिका फेज 3 दिखाना था कि वहाँ की कॉलोनी देखो, वहाँ रूम मिल जाए तो बहुत बेस्ट है। पर देखते हैं मौका मिलेगा तो जाते हैं थोड़ी देर यहाँ बैठने के बाद। काफ़ी शांत माहौल हमेशा की तरह। काफ़ी देर हो गई एडिटिंग कर, काफ़ी देर हो गई यहाँ पे बैठे हुए, एडिटिंग कर ली है और 4 बज गए हैं, 4 अभी वापस जाते हैं नीचे की तरफ। My God, ये वाला बैग मुझे संदीप ने गिफ्ट किया, उसको पता नहीं किस चीज़ के, बस ये लिखा हुआ है वाइल्ड क्राफ्ट, तो ये भी काम आ रहा है। काफ़ी चीज़ें मैंने इसमें ये रख रहा और बैग तो जितने मिल जाए यहाँ RISHIKESH में उतने कम है। शाम के 5:30 बज रहे हैं और हम निकल गए लक्ष्मण झूला की तरफ, मैं और जोनी भाई। आज मन कर रहा था कॉफ़ी पीने का, कुछ क्रोसेंट वगैरह खाने का, तो आगे हैं बेबी लियोन रेस्टोरेंट। यहाँ पर इनके पास कुछ इस तरह के आइटम है, मफिन वगैरह, आलमंड चॉकलेट। तो अभी हमने ये ऑर्डर किया है, आलमंड सिनामोन कॉफ़ी ऑर्डर की है जोनी भाई ने। इस तरह का कैफे है और मैं ले रहा हूँ हनी जैमन जिंजर टी। क्या हुआ, गरम कर दो भाई साहब, गरम कर दो। तो यहाँ से जो व्यू आ रहा है ये देखो भाई, क्या व्यू है, सुपर्ब। बिल्कुल सामने 17 मंजिला टेम्पल, ये देखो मंदिर की चोटी दिख रही है, मंदिर डूब गया, कितना पानी है। और मैंने मंगाया अभी जिंजर लेमन हनी, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है चेस्ट में। और यहाँ पे क्रोसेंट।
काफ़ी देर से यहाँ बैठे थे, अब जा रहे हैं स्विच गार्डन की तरफ। तो बेबीलोन रेस्टोरेंट के बाद आ गया हूँ स्विच गार्डन कैफ़े, और यहाँ पे भी काफ़ी कोजी इन्वायरमेंट है, लाइटें जल रही हैं। क्योंकि तबीयत ख़राब थी, अब थोड़ा सा ठीक है। मैंने इनको हनी और जिंजर का हॉट वाटर मंगा लिया था। यहाँ पे जो स्विच गार्डन है इसका ना मुझे पनीर टिक्का बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि यहाँ पे जो शेफ़ हैं ये इसको बनाते हैं तंदूरी पे, वो काफ़ी अच्छे से बनाते हैं। चलो देखते हैं। 10:45 हो गए स्विच गार्डन में बैठे हुए, काफ़ी देर हो गई है। तो अभी हम खाना ढूंढ रहा हूँ। और भाई ये देखो बाइकें दिखी हैं, इस पर लिखा हुआ है मुंबई टू केदारनाथ, महाराष्ट्र से आए हैं मुंबई से। और देखो पूरा बुलेट क्लब है, कोई हार्डकोर राइडर है, तो पूरा पैनियर वगैरह सब लगाए हुए हैं इन्होंने। तो भाई साहब नई बाइक ली है। वो इस तरह के राइडर्स बहुत आते हैं RISHIKESH में, क्योंकि RISHIKESH से ही चारों धाम की यात्रा शुरू होती है। फाइनली स्ट्रीट बर्गर वाले हैं यहाँ पे, बहुत दिनों बाद मौका मिला है भैया के यहाँ पे आने का। ये देखो फ्रेंच फ्राइज और बर्गर, वेज बर्गर बनवाए, देखते हैं अब कैसे लगेंगे। चीज़ वाले भी थे चीज़, लेकिन अमूल वाले नहीं थे इसलिए। अरे वाह, ये क्या है? बनाना शेक कितने का है? ठीक रेट रख रखे हैं। अच्छा 100 रख रखे हैं आपने। वनीला शेक भी है। आज बहुत लेट हो गया है, रात के बज रहे हैं 11:50 और फाइनली रूम पे है। और अभी मैं ऊपर गया था छत पे, तो मैंने हॉट वाटर और स्टीम ले ली है। अभी काफ़ी आराम है, अभी बहुत ज़्यादा आराम है। शाम को मैंने क्या ट्रिक की थी, मैंने एक विस्की ली थी थोड़ी सी, हनी और जिंजर और हॉट वाटर, मतलब एक चम्मच, सब एक चम्मच था उसमें, और उससे काफ़ी आराम हुआ, क्योंकि वो ना इतना पूरा छील देती है, कड़वी होती है उसमें, जो अगर कोरोना वायरस का कुछ भी सिम्टम होता है तो वो उसको ख़त्म कर देती है। अभी काफ़ी आराम है, बुखार में इतना नहीं है, क्योंकि तीनों टाइम मैंने गिलोय ले ली थी। और फिलहाल मिलते हैं कल, अभी ये सब बताने के लिए कुछ नहीं है।
The next day.
Hello good morning friend, नया दिन नई शुरुआत। और अभी काफ़ी लेट हो गया है, मेरे ख्याल से 11 बज गए होंगे। और अब जाके नहा धो के, हाँ 11:20 हो रहे हैं। अब जा रहा हूँ आयुर्वेद कैफे पे कुछ खाने। काफ़ी अच्छा दिन है, काफ़ी बेहतरीन शांत दिन, धूप निकल चुकी है, बिल्कुल शांति जैसा एक्सपेक्टेड था कि 21 तारीख में ऐसा हो जाएगा। बहुत लोग डर गए थे कि भैया केदारनाथ नहीं जा रहे, मतलब 17 तारीख को ही फैसला ले लिया कि नहीं जा रहे। और मैंने बोला था कि 20-21 तक तो तुम पहुंचोगे, जब तक तो धूप निकल जाएगी। लेकिन माइंड सेट देखो लोगों का कैसा है कि नहीं आ पाते। अब इस पतली गली से सुबह सुबह जब जाते हैं तो इतना अच्छा लगता है, इतना शांत माहौल। आयुर्वेदा कैफे पे ऐसा फील तपोवन में कहाँ मिलेगा। ये देखो भाई मोर बैठा हुआ है दीवार पे, एक तो उड़ गया, ये भी उड़ने वाला है, कोशिश करूंगा कैप्चर कर लूँ। ओ उड़ गया। चलो भाई करो ऑर्डर। एडिटिंग साथ में चल रही है और हमारे आगे मिक्स वेज पराठे। आज कुछ डिफरेंट ऑर्डर किया मैंने, दही तो नहीं चाहिए थी वैसे, पर चल जाएगी। चलो ये चाय की जगह दही खा ले आज।
A few moments later.
11 बज गए रूम पे जाते जाते, और यहाँ की शांति देखो। थोड़ा देर मन किया कि यहाँ बैठ जाऊँ, कम से कम आधा घंटा यहाँ बैठा रहा शांति में। आज टूरिस्ट बिल्कुल नहीं है, इक्के दुक्के दिख रहे हैं, राम झूला भी बिल्कुल खाली है। और देखो गाय भैंस भी कितने आराम से बैठी है। तो चलते हैं रूम पे।
The next day.
आज का प्लान ये है कि जो देवेंद्र डागर जी हैं दिल्ली में लॉयर, जो मुझे मिले थे परमार्थ निकेतन में, तो उनका जो रिजॉर्ट है आज वहाँ पे जा रहे हैं। कम से कम 15 किलोमीटर है यहाँ से, बंजी जंपिंग की तरफ, जहाँ पे बंजी जंपिंग होती है, जहाँ पे राहुल भाई जॉब करते हैं, वहाँ उसी तरफ। तो जो वहाँ पे मैनेजर हैं उनसे भी बात हो चुकी है, उन्होंने हमने बता दिया कि आज हम करीबन 4 बजे के करीब वहाँ पे पहुँचेंगे और आज रात को डिनर वहीं करेंगे और स्टे होगा। कल मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट करके वापस अपने RISHIKESH आ जाएंगे। तो आपको फुल एक्सपीरियंस कराऊंगा इस रिजॉर्ट का कि ये रिजॉर्ट कैसा है, कैसा एक्सपीरियंस हुआ, कैसा खाना है, कैसा इन्वायरमेंट है, रूम है। तो मैं ये कह रहा था कि मैं किसी भी प्रॉपर्टी का ओवरव्यू देता हूँ तो काफ़ी अच्छे से देता हूँ। अब तक मैंने राजाजी कॉर्बेट नेशनल पार्क के आसपास की प्रॉपर्टी की ओवरव्यू दिया रिजॉर्ट की। तो देवेंद्र डागर जी थे, वो जब RISHIKESH में आए थे तो vanprastha ashram में रुके थे। उन्होंने मुझे कुछ इन्फॉर्मेशन दी कि सबसे पहला नंबर तो खैर गीता भवन के आश्रम मतलब फूड का है टेस्ट में, फिर वानप्रस्थ का है सबसे सुपर टेस्ट, फिर ये परमार्थ का लास्ट में आता। तो मैंने सोचा क्यों मिस किया, एक बार वानप्रस्थ का भी। जोनी भाई और मैं भी काफ़ी दिन से सोच रहे थे कि vanprastha ashram में भी एक बार ट्राई कर लेते हैं, तो अभी आज मौका मिल रहा है, देखते हैं वहाँ पे खाना मिलेगा नहीं मिलेगा, कितने में मिलेगा और टेस्ट कैसा है। चलिए वानप्रस्थ, फिर जाते हैं संदीप के अपार्टमेंट में और फिर तीनों मिलके जाते हैं रिजॉर्ट में, इंडिया एडवेंचर रिजॉर्ट में। तो वानप्रस्थ के आश्रम में पहुंच गए ना। 75 रुपये की थाली है फिलहाल। आज ये बना हुआ है उड़द की दाल, कढ़ी, आलू। 75 रुपये पेमेंट कर दिया है, जी पे से पेमेंट हो जाता है यहाँ पे। ओके, अब बैठते हैं, खाते हैं। तो आप देख लीजिए आराम से आराम से, कोई। तो भाई 75 रुपये की थाली आ गई जिसकी तारीफ सुनी थी, जो कि मतलब कि परमार्थ निकेतन से अच्छी है। इस चावल भी है, रायता भी है और 3 तरह की सब्जी है। ये कढ़ी, दाल और न्यूट्री की सब्जी है, आलू की, और अब 5-4 तरह की सब्जियां हैं। एक और है और भी दिया है। तो मेरे ख्याल से रोटी यहाँ पे लिमिटेड है। एक अच्छी बात हो रहा है कि घी भी लग रहा है रोटी पे। भाई मैंने चारों ट्राई कर ली है, सुपर है, बहुत अच्छा है, सेटिस्फाई हूँ। परमार्थ से रियली में काफ़ी अच्छा है, इवन गीता भवन से भी अच्छा लग रहा है आज तो। यहाँ पे वानप्रस्थ में खाना खा लिया है और खाना ठीक था, लेकिन क्वांटिटी थोड़ा सा कम थी। मतलब कि मैंने दोबारा से मांगी कढ़ी, मतलब छोटी छोटी सी पोर्शन थे, तो उन्होंने बोला कढ़ी दोबारा से नहीं मिलेगी, खरीदनी पड़ेगी, 25-30 रुपए की मिलेगी। तो एक तो ये है, और फिर जब मैं बाथरूम में हाथ धोने गया साइड में तो इतना बहुत ज़्यादा बदबू थी वहाँ पे। मैंने बल्कि उसको कंप्लेन भी किया, लेकिन उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा जो यहाँ का कैंटीन रन कर रहा है। सब निकलते हैं वापस संदीप के अपार्टमेंट पे, दूध खरीद लेते हैं और चाय बना के पीते हैं। यार चाय का मन कर रहा है। बाकी यहाँ पे ना कोई आज प्रवचन है, उधर पंडाल लगा हुआ है, कोई गुरुजी आए हुए हैं, तो सत्संग चल रहा है। एक इस तरफ है पोर्शन, एक उस तरफ है। ये पीपल का पेड़ लगा हुआ है, उस तरफ लगा हुआ है, vanprastha ashram.
A few moments later.
तो ना इसमें अच्छी बात यह है कि मेरा मुंह ना इसके वाइजर तक आ रहा है, तो इसमें बैठने में मुझे ज़्यादा मजा आ रहा है एज कंपेयर टू KTM 390। चलो खैर अभी तो लेनी नहीं है, जब लेंगे तब देखेंगे कंफर्म ये लेनी है या ये लेनी है या फिर ये लेनी है। अपार्टमेंट पहुंच गया, हमने सोचा चाय बनाएंगे तो दूध हमने सोचा इसके अपार्टमेंट के पास ही दुकान है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि दुकान है ऊपर वहाँ पर। तो भैया ने क्या किया भाई, टोकरी लगाई हुई है, कुछ भी ये बैल लगाई हुई है, बैल दबाओ और भैया को पता चल जाता कोई है और कुछ भी। भैया इस बार ना दूध भेज देना एक पैकेट। हाँ पेटीएम किसमें करना, नंबर बताओगे? अच्छा वो लिखा हुआ है, ठीक है ठीक है, thank you. तो भाई अब बड़ी उम्मीदों से दूध लाए थे, लेकिन गैस सिलेंडर ख़त्म हो गया है। तो फाइनली जैसे हमने स्टार्ट करी, जोनी भाई ने भगोना रखा, दूध डाला, चीनी डाली, <laughs> सब बंद हो गया और अभी कुछ नहीं होगा इसका। पलटा के देखते हैं चलती है नहीं चलती। चली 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 चली, चल जा भाई, चल जा चल जा चल जा, थोड़ी बहुत चल जा बस। अरे यार बंद होगी, नहीं हो पाएगा, दूध भी बेकार हो गया।
ये वाली दुकान थी। तो चलो भाई चलते हैं कैंप में और बस सीधा वहीं पे जाके बात क्या करनी, वहीं पे जाके धप्पा करते हैं कैंप में। तो काली में जाएंगे। तो वैसे तो आज सैटरडे है, देखते हैं हाईवे पे कितनी भीड़ है।